छत्तीसगढ़ में वन रक्षक के पदों के लिए शारीरिक मापदंड और इसका फिजिकल जो टेस्ट है, दक्षता परीक्षा, वो लिए जा रहे हैं। आज के इस वीडियो में आप इसमें कैसे स्कोर कर सकते हैं, वन रक्षक में फिजिकली किस प्रकार हो रही है, वो सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिलेगा। आप ज़्यादा स्कोर किसमें कर सकते हैं, मैंने कैसे स्कोर किया था वो आपको यहाँ पर बताएंगे। सारी अर्हताएं आप यहाँ पर देख रहे होंगे। आप अगर एससी एससी ओबीसी सामान्य से है तो आपकी हाइट एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर, हाइट छूट के हिसाब से सीजी पुलिस में इससे ज़्यादा हाइट रहता है। अगर एसटी वर्ग से तो एक सौ बावन सेंटीमीटर है पुरुष अभ्यर्थी के लिए। ज़्यादातर जो कैंडिडेट जा रहे हैं वो हाइट में नहीं कट रहे हैं, ज़्यादातर जो कट रहे हैं वो सीना में कट रहे हैं। यहाँ पर महिला अभ्यर्थी का देखेंगे तो हाइट 145 और अन्य का 150 सेंटीमीटर है। आपको सीना को जो है 5 सेंटीमीटर फुलाना है, ध्यान रखेंगे। उन्यासी सेंटीमीटर आपका न्यूनतम होना चाहिए। अगर इससे कम सीना है आपका तो आप डिसक्वालीफाई हो जाएंगे यहीं से। अगर ये अर्हताएं आप पूरा कर लेते हैं तो आपका फिजिकल दक्षता परीक्षा होगा जो कि कुल 100 नंबर का रहेगा। तो कुल 210 मार्क है लिखित परीक्षा को मिलाकर। तो आप यहाँ से 100 अंक में बहुत ही ज़्यादा स्कोर लाने का प्रयास करें। ये चार इवेंट में कराए जा रहे हैं, 200 मीटर दौड़, 100 मीटर दौड़, लंबी कूद और गोला फेंक। ये चार है इसमें, ऊंची कूद नहीं है इसमें। पहला जो 200 मीटर का दौड़ होगा उसमें आप समय देखेंगे तो बहुत ही कम समय दिया गया है। आपको 25 अंक लाने के लिए 25 सेकंड में 200 मीटर को कंप्लीट करना होगा। पहले जो है 100 मीटर का दौड़ होता था सीजी पुलिस में और 12 सेकंड का समय रहता था। उसके हिसाब से यहाँ पर हम देखें तो 200 मीटर के दौड़ में 25 सेकंड पच्चीस पॉइंट पचास सेकंड तक का समय दिया गया है पुरुष को और महिलाओं को 30 सेकंड तक का समय दिया गया है पूरे 20 अंक लाने के लिए। सॉरी 20 अंक लाने के लिए अगर आपको 25 अंक लाना है तो आपको चौबीस दशमलव पाँच शून्य सेकंड में या इससे कम समय में पूरा करना होगा। ये ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाने के लिए है, तो आप इसमें नंबर ला सकते हैं। दूसरा जो है वो है 800 मीटर का दौड़। इसमें आपको एक ही प्रयास मिलेगा रनिंग में, दौड़ में, 200 मीटर के दौड़ में, और 800 मीटर के दौड़ में भी आपको एक ही प्रयास मिलेगा। आपको 25 अंक तब मिलेंगे जब आप 2 मिनट 10 सेकेंड या इससे कम समय में 800 मीटर की दौड़ को पूरा करते हैं। अगर आप 3 मिनट 1 सेकंड या उससे ज़्यादा का समय लेते हैं तो आपको इसमें डिसक्वालीफाई तो नहीं किए जाएंगे, लेकिन आपको 0 अंक यहाँ पर मिलेगा। यहाँ पर इस पर यह इधर जो दिया हुआ है ये मेल कैंडिडेट का है और इधर जो दिया हुआ है ये फीमेल कैंडिडेट का है, ठीक है। तो फीमेल में इसमें ज़्यादा समय दिया गया है, थोड़ा सा ज़्यादा अंतर नहीं है, 3 मिनट है इसमें, देख सकते हैं 25 अंक लाने के लिए, और 4 मिनट में आपको 4 मिनट से पहले पूरा करना ही है कुछ न कुछ अंक पाने के लिए।
उसके बाद आ जाता है लंबी कूद। लंबी कूद में आप पूरा का पूरा अंक ला सकते हैं। पाँच दशमलव पाँच मीटर या इससे अधिक दूरी को अगर आप लंबी छलांग लगाते हैं तो आपको पच्चीस अंक मिलते हैं। इसमें आपको तीन बार चांस दिए जाते हैं। महिलाएं के लिए इसमें थोड़ा सा मीटर को कम कर दिया गया है। चार दशमलव दो पाँच मीटर या इससे अधिक अगर आप लंबी कूद करते हैं तो आपको पच्चीस अंक मिल जाते हैं। कम से कम अंक पाने के लिए आपको यहाँ पर दिया गया है कि कितने के डिग्री में बांटा गया है, पाँच में, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस। तो इसमें भी आप, आप अच्छा सा स्कोर कर सकते हैं। मैंने जब जिला पुलिस भर्ती का फिजिकल हुआ तो लंबी कूद में एकदम तो हम यहाँ पर नहीं पहुँच पाए थे, लेकिन हमने तीन स्टेप को पार कर लिया था। तो कम से कम पंद्रह अंक यहाँ पर आपको आ जाते हैं। मेरे मैं अपना बता रहा हूँ, लेकिन आप पूरा का पूरा अंक लाने का प्रयास करें। और अगला देखते हैं गोला फेंक का। गोला फेंक में जो गोला का वजन होगा वो पुरुष के लिए सात दशमलव छः दो किलो, महिला के लिए तीन किलो, और सभी को तीन तीन प्रयास मिलेगा। तो आपको पच्चीस अंक लाने के लिए नौ मीटर फेंकना होगा और महिलाओं को आठ मीटर फेंकना होगा पच्चीस अंक लाने के लिए, ठीक है। तो ये कम से कम देख सकते हैं। और हमने जब हम जब फेंके थे तो हम तो नौ मीटर फेंक नहीं पाए थे, लेकिन आठ मीटर जरूर फेंक लिए थे, हम बीस अंक यहाँ पर पा जाते, लेकिन उसमें अलग अंक का निर्धारण जो है अलग कैटेगरी से होता था। यह हमारा अनुभव है। आप इन दोनों में ज़्यादा अंक लाने का प्रयास कर सकते हैं। आठ सौ मीटर में भी आप ज़्यादा अंक लाने का प्रयास कर सकते हैं, इसमें ज़्यादा अंक ला सकते हैं। लेकिन दो सौ मीटर में आपको चौबीस सेकंड बहुत ही कम समय दिया गया है, तो इसमें हो सकता है आप पच्चीस के पच्चीस ना लाए, लेकिन यहाँ पर आप पंद्रह से बीस अंक लाने का प्रयास जरूर करें। तो मेरा यही आपको अपडेट देना था कि फिजिकल में आप कैसे ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं और आपका फिजिकल कब है, उस हिसाब से आप अपनी तैयारी को करते रहें। और इसमें पात्र होने के लिए कम से कम आपको सौ अंक में साठ अंक लाने होंगे अगर आप जनरल से हैं तो। अगर आप अन्य अभ्यर्थी हैं तो आपको पचास अंक लाने ही हैं, ठीक है। अगर आप इससे कम अंक ला रहे हैं तो आप डिसक्वालीफाई हो जाएंगे। अगर आपका फिजिकल हो चुका है और आपने रिजल्ट चेक नहीं किया तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, जहां से रिजल्ट चेक कर सकेंगे। हम कैसे चेक करेंगे इसके लिए भी एक वीडियो बना देंगे, जहां से आप यहां पर से देख सकेंगे कि वन रक्षक में फिजिकल में कितना कितना पास हो रहे हैं, कितने कट रहे हैं, किस किस क्षेत्र में।